तो सपोज मेरे पास इस तरह का एक कंडक्टर है विथ कैविटी, और इस कैविटी के कहीं किसी पॉइंट पे यहाँ पे क्यू चार्ज इस तरह से रखा हुआ है, और अंदर में ये एक पॉइंट है ओ, ओ पॉइंट है, और charge this is suppose this plus Q charge एक यहाँ पर इस पॉइंट पे रखा हुआ है, ठीक है। और आ, इस कंडक्टर को बाहर से हमने इसमें Q1 charge दिया, ठीक है, और इस इस कंडक्टर के बाहर एक चार्ज सपोज यहाँ पे Q2 charge रखा हुआ है, प्लस Q2 charge रखा हुआ है, जो कि O से D1 distance की दूरी पे है। तो इस तरह का सिचुएशन है मेरे पास में। तो Q1 plus Q यहाँ कहने का मतलब है find electric field due to Q1 plus Q बोला गया है। तो इसका कहने का मतलब देखो, मैं एक बार पेन सेलेक्ट कर लेता हूँ दूसरा। ये Q charge यहाँ पे है तो माइनस Q charge इसके अंदर वाले सरफेस में इंड्यूस होगा, और यहाँ पे जो बाहर वाले सरफेस पे जो नेट चार्ज आएगा कंडक्टर के बाहर वाले सरफेस में Q1 plus Q charge आएगा। तो हमें बेसिकली ये जो Q1 plus Q charge है इसकी वजह से इस पॉइंट O point पे हमें इलेक्ट्रिक फील्ड कैलकुलेट करनी है, ठीक है। बात समझ में आ गई? तो देखो हम लोग कैसे कर सकते हैं इसको, हम लोग कैसे करेंगे। Q1 plus Q charge इस तरह से डिस्ट्रीब्यूटेड होगा, हमें पता नहीं कि किस तरह से डिस्ट्रीब्यूटेड होगा। अब हम कैसे कैलकुलेट करें O point पे इस Q1 plus Q charge की वजह से इलेक्ट्रिक फील्ड। तो देखो O point पे जो इलेक्ट्रिक फील्ड होगी, हमें एक चीज तो पता है जो हमने इक्वेशन देखा था उस हिसाब से, इलेक्ट्रिक फील्ड एट O, ठीक है, electric field at O due to charge, this charge Q1 plus Q and this charge Q2, इन दोनों का सम will be zero इस पॉइंट पे, O point पे। O point पे कुछ इलेक्ट्रिक फील्ड होगी पता है मुझे, ठीक है, वो Q1 और इस Q और माइनस Q charge की वजह से होंगे, इस Q और माइनस Q charge की वजह से यहाँ पे होगी कुछ भी इलेक्ट्रिक फील्ड। बट इतना तो तय है कि बाहर वाले जो भी चार्जेस हैं, बाहर वाले चार्जेस की वजह से कैविटी के अंदर किसी पॉइंट पे electric field will be zero, क्योंकि हम लोग अभी Electrostatic shielding पढ़ा, तो बाहर वाले चार्जेस की वजह से इस पॉइंट ओ पे net electric field will be zero. और बाहर वाले चार्जेस कौन से कौन से, इस कैविटी के बाहर की दुनिया में जो भी चार्जेस रखे हुए हैं उनकी वजह से जो नेट इलेक्ट्रिक फील्ड होगा, उनका जो नेट इफेक्ट होगा इस पॉइंट ओ पे, that will be zero. तो मैं वही करने वाला हूं, E due to E at O due to Q one plus E due to, directly मैं लिख रहा हूं, E due to Q one plus Q, ठीक है, plus E due to Q two, that is equal to zero at point O. यही चीज तो हमने अभी सीखा, दो इक्वेशन हमने जो लिखा था ये चीज हमने सीखा। तो E at Q one plus Q जो भी चार्ज, ये चार्ज है, that is equal to minus charge times of E due to Q two. और E due to Q two तो मैं बहुत ही आराम से निकाल सकता हूं क्योंकि ये एक पॉइंट चार्ज है, उसकी वजह से इलेक्ट्रिक फील्ड वहां पे कितनी हो जाएगी, minus times of K Q two by R square, that is D one square. तो E due to Q one plus Q इतना हो जाएगा। और इसकी डायरेक्शन भी मैं बहुत आराम से निकाल सकता हूँ क्योंकि आ, एक पॉइंट चार्ज है ना, तो point charge Q two charge की वजह से इसमें इलेक्ट्रिक फील्ड की डायरेक्शन क्या आएगी, इस this direction. तो E due to Q two इस डायरेक्शन में आएगा। तो E due to Q one plus Q इसके ऑपोजिट डायरेक्शन में इस बिल्कुल सेम मैग्नीट्यूड का आ जाएगा, that is equal to E due to Q one plus Q and that will equal to K Q two by D one square, जो कि opposite to E due to Q two होगा। तो इस तरह से हम लोग चीजों को एनालाइज कर सकते हैं और कैविटी के क्वेश्चन को हम लोग सॉल्व कर सकते हैं।